नमस्कार दोस्तों, घरेलूख अबर चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट में जै माताधी जरूर लिखे माता रानी सबका कल्यान करेंगी दोस्तों, आज के इस वीडियो के माधहम से हम आप लोग को बताएंगे कि 21 जून 2020 को साल का जो पहला सुरी गरहन लग रहा है वो सुरी गरहन के दोरान गर्वती महिलाएं अपना ध्यान कैसे रखे अपना ख्याल कैसे रखे सुर्ज गरहन के दोरान सुरी गरहन के बुरे परवाव से बचने के लिए वो कौन सा उपाय करे ताकि वो गरहन के दूस परवाव से बच सके दोस्तों इसी के बारे में संपोर्ण जानकारी देंगे साथ ही साथ हम 21 जून 2020 को लगने वाला सुरी गरहन का सही समय बताएंगे सूतक का समय बताएंगे और ये ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने मेरे इस घरेलुखवर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना जादा से जादा हो सके मेरे इस वीडियो को सेर करेंगे दोस्तो साल 2020 में कुल 6 ग्रहन लगेंगे जिसमें से 2 चन्दर ग्रहन जो की 10 जनवरी 2020 को और 5 जून 2020 को लग चुका है अब 21 जुन 2020 को साल का पहला सुरिगरहन लगने जा रहा है जो कि एक खंड ग्राश सुरिगरहन है और इसके ठीक 15 दिन बाद 5 जुलाई 2020 को साल का तीसरा चंदरगरहन लगेगा तो आईए जानते हैं कि 21 जुन 2020 को पढ़ने वाले सुरिगरहन की पूरी जानकारी की किस समय दिखेगा और कहा कहा दिखाई देगा तो सुरिगरहन एक अधुद खगोलिये घटना है सुरिगरहन तब होता है जब पिर्थवी और सुरि के वीच चंदरमा आ जाता है 21 जुन 2020 को पढ़ने वाला खंडगराश सुरिगरहन होगा खंडगराश सुरिगरहन में चंदरमा सुरि को आधा ही ढख पाता है लेकिन इस बार का सुरिगरहन चल्ले के रूप में दिखाई देगा जिसे रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है यह असार मास के अमावस्या के दिन रविबार को लगने वाला है यह सुरिगरहन भारत में दिखाई देगा साथ ही है दक्षिन, रूस, मंगोलिया, बांगलादे, स्रिलंका, थाइलेन, मलेसिया, जापान, कूरिया, पुर्भी, आस्रेलिया, अफ्रीका, इरान, इराक, अधी रेसों में भी दिखाई देगा, 21 जून 2020 को पढ़ने वाला सुर्जगरहन सुवह 10 बच कर 14 मिनट से लेकर दोफर 1 बच के 38 मिनट तक रहेगा, इस सुर्जगरहन की कुल अबधी लगभग 3 घंटे से उपर की होगी, सुर्जगरहन का सुतक 12 घंटे पहले सुरू हो ज जान लेते हैं कि 21 जून 2020 को सुर्जगरहन के दोरान प्रेगनेंट लेडी को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, कौन सी साबधानिया बरतनी चाहिए, तो प्रेगनेंट महिलाओं को सुर्जगरहन के दोरान कुछ खाने पीने के नुमती नहीं होती है, लेकिन या इस्थिती गंभीर रूप ले सकती है। सरीर में पाने की कमी हो सकती है, जिससे जलन, सीर्दद और चक्कर आ सकते हैं। ग्रहन सुरू होने से पहले अपने खाने और पीने की चीजों में तुलसी का पत्ता या कूस घास डाल ले। इससे आपके भोजन और जल पर ग्रहन का दोस्त नहीं लगता है। सूरी गरहन के दोरान प्रेग्रिन पहलाओ को इसलिए बाहर नहीं निकले की इजाज़त नहीं होती है क्योंकि ये माना जाता है कि इससे पैदा होने वाला बच्चा या तो दिव्यांग होता है या फिर मानसिक तोर पर बिक्सित नहीं होता। साथ ही सूरी गरहन को नंगी आँखों से भी नहीं देखना चाहिए। बढ़ना जच्चा और बच्चा दोनों को हानी हो सकती है। सूरी गरहन के समय भगवान की मुर्तियों को असपर्स ना करे। गरहन खतम होने पर स्वैम असनान करने के बाद मूर्तियों को भी गर्वती महिलाओं को नुगीली बस्तूएं जैसे कैची, सूई, चाकू का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। गर्वास्ता में गरहन के दोरान कपड़ों की सिलाई को भी वर्जित माना जाता है। सूरी गरहन के दौरन गर्वती महिलाओं को भगवान का अस्मरन करना चाहिए या आपने इस्ट देविया गुरु मंत्र का जाप करना चाहिए ग्रहन के समय धार्मिक किताब जैसे रामायन गीता, सुन्दरकान, आदिका पाठ करना चाहिए, इससे भगवान आपकी और आपके होने वाले बच्चों की रक्षा करते हैं ग्रहन खतम होने के बाद ही असनान करें, ग्रहन काल में असनान करना वर्जित माना जाता है सुरी ग्रहन के समय नकारात्मक्ता को दूर करने के लिए ग्रवती महिलाओं को अपने पास हमेशा एक नारियल रखना चाहिए और गर्व पे चंदन या गेरू का लेप रगा कर सुरक्षित रहना चाहिए ग्रवती महिलाओं को ग्रहन की दौरान क्रोध और तनाव से दूर रहना चाहिए पॉजिटिव ठिंकिंग रखना चाहिए और ग्रहन की दौरान किसी भी तरह का योगासन वबयाम नहीं करना चाहिए इसके बाद भी बहुत से गर्वती महिलाओं का ये सवाल होता है कि मैम ग्रहन की टाइम में मैं सोग गई थी तो कुछ होगा तो नहीं तो इसमें सतर्क रहना है ग्रहन की समय भूल कर भी नहीं सोना है इसके लिए आपको क्या करा है ग्रहन सुरू होने से पहले अपने सीर से पैर तक का एक धागा नापके उससे जिस घर में आप रहती हैं उसी घर में कहीं पे उसको टांग दे और ग्रहन की समापती के पास उस धागे को कहीं दूर जाके फेक दे ऐसा करने से ग्रहन का दूस्परवाव नहीं पड़ता है तो दोस्तों आसा ही नहीं पूर्ण विश्वासे कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स